हेलो दोस्तों, वेलकम टू स्लीपी क्लासेस। दोस्तों आज हम बायोटेक्नोलॉजी को फोकस करने वाले हैं। यहाँ से ये इसलिए करने वाले हैं बिकॉज यूपीएससी ने जो रिसेंट टाइम के अंदर बायोटेक्नोलॉजी के ऊपर काफ़ी ज़्यादा यूपीएससी का फोकस है, तो हमारा भी फोकस वहाँ पे रहना चाहिए एटलीस्ट। तो हमें इस टॉपिक को अच्छा करना है। तो यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट मुझे पांच क्वेश्चन लगे रिसेंट टाइम के अंदर, वो मैं यहाँ से पूछूंगा आपको और आपने ट्राई करना है उसका आंसर देने के लिए। अब यहाँ से आने वाले टाइम में अगर कुछ और अपडेशन आती है, कुछ और टॉपिक आएंगे, तो वो आने वाली वीडियोज़ के अंदर हम डेफिनेटली डिस्कस करेंगे। तो चलिए दोस्तों, लेकिन उससे पहले बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं कि उनके पास सिलेबस है, सब कुछ पढ़ लिया है, लेकिन मेंटोरशिप की कमी रहती है, डायरेक्शन की कमी रहती है। इसके अलावा टेस्ट सीरीज़ जो है वो दोनों के ऊपर फोकस करना चाहिए और दोनों के लिए हमारे पास एक कोर्स है। यहाँ पे आप अकेडमिक मेंटोरशिप ले सकते हो, Telegram Group है उसके ऊपर आपको डायरेक्शन मिल सकती है, आपको टाइम टेबल कैसे रखना चाहिए, कब प्री के ऊपर फोकस करना है, कब मेन के ऊपर फोकस करना है, ये सारा कुछ मिल सकता है दोस्तों। आप इस कोड को यूज़ करके डिस्काउंट भी ले सकते हो। यहाँ पे आप कॉल करो या यहाँ पे विजिट कर लो, आपकी मर्जी है। इसके अलावा दोस्तों कुछ ऐसे होते हैं, कहते हैं टेस्ट सीरीज तो हमने देख लिया या ज्वाइन की हुई है, मेंटोरशिप फिर अलग चाहिए तो मेंटोरशिप प्रोग्राम भी हमारे पास है, यहाँ पे भी अकेडमिक है। और जो बच्चे ऑलरेडी क्लियर किए हैं वो आपको डायरेक्शन देंगे, उससे बढ़िया क्या हो सकता है, है ना। हमसे तो आप लेते रहते हो डायरेक्शन, लेकिन उनसे भी यहाँ पे डायरेक्शन की ज़रूरत कभी कभी पड़ जाती है। तो ये दोस्तों चीज़ें हैं। तो चलिए देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। पहला दोस्तों वॉलबैचिया मेथड के ऊपर है। बहुत से बच्चे कहते हैं कि हमने क्विकली, हमें पता है, हमने पढ़ा हुआ है, तो यहाँ पर आप वीडियो स्टॉप कीजिए, इसका आंसर निकालिए। अभी आने वाले टाइम में अभी हम देखेंगे इसके आंसर क्या बनते हैं। सेकंड क्वेश्चन है दोस्तों ग्लाइफोसेट, ये भी अभी रिसेंटली न्यूज़ में था, इसके ऊपर क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है ये, तो इसको आप ट्राई कीजिए। देन थर्ड है दोस्तों जीन साइलेंसिंग के ऊपर, तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा फोकस करना है। ये टॉपिक में भी आपको हो सकता है ये क्वेश्चन ना आता हो, तो इसके ऊपर भी थोड़ा सा फोकस फोकस हम रखेंगे। देन जीएम क्रॉप्स, ये तो न्यूज़ में है, अभी ग्लाइफोसेट भी न्यूज़ में था, तो ये अब देखो जो ग्लाइफोसेट अभी न्यूज़ में है, इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आर्टिकल आया, वो क्वेश्चन आप सीधा ग्लाइफोसेट के कंटेक्स्ट के अंदर तो ठीक है हमें पढ़ लिया, लेकिन यूपीएससी इस तरह का कुछ भी ट्राई कर सकती है, वो जो हिडन है, जो बेसिक कंसेप्ट है उसके ऊपर बात करेगी। तो इसके अलावा दोस्तों कार टी सेल थेरेपी, ये मेरा फेवरेट है और मैं हमेशा चाहता हूँ कि यूपीएससी इसको पूछे, देखते हैं इस बार पूछती है कि नहीं। चलिए तो यहाँ पे सॉल्व करते हैं क्वेश्चन दोस्तों रैपिडली। पहला है वॉलबेचिया बैक्टीरिया और या मेथड, सॉरी मेरे मुंह से निकल गया वो चीज़ जो आंसर यहाँ से आपको थोड़ा सा निकालने में आसानी रहेगी। तो इसका क्या है जो रिसेंटली न्यूज़ में था, ये इसके रिगार्डिंग जो स्टेटमेंट हमने देखनी है। पहला ये कहता है it is a novel method to reduce the spread of dengue virus. Then second है Wolbachia is common bacteria that occur naturally 60% of the insect species but strangely not in Aedes aegypti mosquito. Then mosquito with Wolbachia are genetically modified. चलिए जी अब इसको आप ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे दोस्तों पहला है कि डेंगू, अब ये आपको पता होना चाहिए, अगर आपको मेथड पढ़ा है जिसने तो फिर तो दिक्कत नहीं है। अगर आपने यूट्यूब के ऊपर एक मेरी वीडियो है जीएम मॉस्किटो करके, ठीक है जी, तो ये अगर आप यूट्यूब पे सर्च करोगे स्लीपी क्लासेस जीएम मॉस्किटो लिखोगे तो आपको वीडियो मिलेगी, उसके अंदर ये मेथड दिया हुआ है और मैंने समझाया हुआ है डिटेल में। <coughs> यहाँ पे बात क्या कर रहा है, तो यहाँ पे दोस्तों अपना आंसर आता है वन एंड टू।
तो इसके ऊपर बात कर लेते हैं कि क्या है, तो अभी आपका आंसर निकल जाएगा। हमने ये पढ़ा था कि जीएम मॉस्किटो के अंदर हम कुछ जेनेटिकली मॉडिफिकेशन मॉस्किटो के अंदर करते हैं ताकि वो आने वाले टाइम में जो फीमेल मॉस्किटो है, जो मेजर रीज़न है कि स्प्रेड करती है एक जगह से दूसरी जगह डिजीज़, उसको वो एलिमिनेट होती जाए। अब ये मेथड डिफिक दिक्कत भी दे सकता है बिकॉज जेनेटिकल मॉडिफिकेशन जो है कल को हो सकता है ह्यूमन के अंदर वो आ जाए और क्या हो, या फिर वो धीरे धीरे मॉस्किटो रेजिस्टेंस हो जाए, तो ये सारी दिक्कतें आने वाली हैं। तो यहाँ पे एक और मेथड अभी रिसेंट टाइम में भी न्यूज़ में था, पहले भी न्यूज़ में था, वॉलबैचिया बैक्टीरिया। यहाँ पे क्या करते हैं कि जैसे मान लीजिए लेट्स से एडीज इजिप्टाई की बात करते हैं। एडीज इजिप्टाई क्या है, अगर मान लीजिए पर्सन ए है, ये पर्सन बी है, लेट्स से इसको डेंगू है, ठीक है। अब ये मॉस्किटो इसके ऊपर गया और इसको बाइट किया तो यहाँ से ब्लड जो है इसकी बॉडी के अंदर मॉस्किटो के अंदर आ गया। मतलब अगर आप कहोगे कि डेंगू वायरस जो है ये मॉस्किटो की बॉडी के अंदर अब आ गया। अब ये क्या करेगा, दूसरा अनइफेक्टेड पीपल को बाइट करेगा और ये जो डेंगू वायरस है ये इसकी बॉडी के अंदर चला गया और इससे ऐसे इन्फेक्शन फैलती रहती है। वॉलबेचिया बैक्टीरिया क्या करता है, नॉर्मली ये एडीज इजिप्टाई के अंदर नहीं पाया जाता, बट हम इंटेंशनली जो एग स्टेज है उसके ऊपर वहाँ पे इंसर्ट करते हैं। तो जब हम इंसर्ट करेंगे तो अब जो है, जो अगर मैं एडीज इजिप्टाई की बात करूं, इसकी बॉडी के अंदर ऑलरेडी वॉलबेचिया बैक्टीरिया है। अब सपोज करो ये इस पर्सन को बाइट करता है तो यहाँ पे ब्लड वापस आया, तो वापस क्या आया, डेंगू वायरस वापस आया इसकी बॉडी के अंदर। अब एडीज इजिप्टाई की बॉडी के अंदर दो चीज़ें होगी, एक तो वॉलबेचिया बैक्टीरिया हो गया, दूसरा हो गया ये डेंगू वायरस, ठीक है। अब ये दोनों कंपीट करेंगे, कंपीट करेंगे मॉस्किटो की बॉडी के अंदर सर्वाइव करने के लिए, तो जिससे डेंगू वायरस है इतना ग्रो नहीं कर पाएगा because due to presence of competition from Wolbachia bacteria. तो अब ये दूसरे के अंदर स्प्रेड इतना नहीं कर पाएगा, ये इन्होंने बोला, ह्यूमन के लिए इन्होंने बोला इतना ज़्यादा ही हार्मफुल नहीं है, ठीक है। Safe for human and environment, तो डॉट नॉर्मली करी जो एडीज इजिप्टाई उसके अंदर नॉर्मली वॉलबेचिया बैक्टीरिया नहीं होता, ठीक है दोस्तों। तो ये तो बात होगी। अब यहाँ पे क्वेश्चन के अंदर जो थर्ड स्टेटमेंट है, mosquito with Wolbachia are genetically modified. Genetically modified नहीं है बिकॉज हम जो मॉस्किटो के जीन को अल्टर नहीं कर रहे, बाकी मेथड के अंदर करते हैं, यहाँ पे हम नहीं कर रहे, तो ये स्पेशली दिया हुआ है, तो आपने ध्यान रखना है, या फिर इस स्टेटमेंट को रट लो, तब भी काम बच गया बन जाएगा, ठीक है दोस्तों। ओके, ठीक है जी। सेकंड क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं। ग्लाइफोसेट रिसेंटली न्यूज में था रिसेंट टाइम के अंदर, तो क्या है इसके अंदर जो स्टेटमेंट, पहली है it is a herbicide used to kill weeds, undesirable plants that compete with crops for nutrient, water, sunlight. Second है in India the only GM crop officially under commercial cultivation today is PT cotton which can withstand the spray of glyphosate. Third है this herbicide can be applied on the normal cotton as chemical does not distinct.
Distinguish between the crop and weed. ठीक है जी, चलिए one only, two and three, one three, one two three. चलिए दोस्तों जल्दी से इसको आप आंसर दीजिए। अभी कहानी इसकी क्लियर करते हैं। चलिए अब पहले समझ लेते हैं क्या है। तो अब पहले कुछ बच्चों को आंसर चाहिए तो आंसर देखो इसका वन एंड थ्री है। जो सेकंड स्टेटमेंट है कि जो बीटी कॉटन है वो विस्टैंड करता है, वो नहीं करता, ठीक है, एच टी बीटी कॉटन करता है। सो थर्ड स्टेटमेंट है this herbicide can not be applied on normal cotton as the chemical does not distinguish cotton and wheat, because ये भी वीट को खत्म, कॉटन को खत्म कर देगा। कैसे करता है अभी हम समझते हैं। अब ग्लाइफोसेट जो है दोस्तों ये है हर्बिसाइड, हर्बिसाइड है, ठीक है। दूसरा दोस्तों मतलब ये वीड को खत्म करेगा। दूसरा इसके अंदर है ये नॉन सेलेक्टिव है, मतलब नॉन सेलेक्टिव का मतलब कि अगर कोई क्रॉप है एंड then weed है तो दोनों के ऊपर आपने अप्लाई किया तो ये दोनों को इम्पैक्ट कर सकता है, ठीक है। स्पेशल यहाँ पे एक कंडीशन भी होती है कि जो दोनों ऑलमोस्ट अगर सेम जो हाइट के हैं, है ना, यहाँ पे, तो वहाँ पे ज़्यादा इम्पैक्ट करता है। तो यहाँ पे अगर मान लीजिए कॉटन है, कॉटन को ग्रो किया तो कॉटन को इम्पैक्ट करेगा। बीटी कॉटन आई, ठीक है, बीटी कॉटन बॉलवर्म के लिए हमने बनाई थी तो ये आई तो इसको भी इम्पैक्ट करेगा। तो फिर धीरे धीरे क्या हुआ, H T B T cotton आ गई, ठीक है दोस्तों, ये है हर्बिसाइड टॉलरेंट, ये कॉटन आ गई। अब फार्मर के लिए पहली कंडीशन क्या है, नॉर्मल कॉटन ग्रो करेगा तो वहाँ पे उसको वीड हाथ से निकालनी पड़ेगी, बिकॉज अब वहाँ पे अगर ग्लाइफोसेट जो है नॉन सेलेक्टिव है उसको स्प्रे करेगा तो कॉटन के ऊपर भी इम्पैक्ट हो जाएगा, कॉटन की ग्रोथ रुक जाएगी। तो इन्होंने क्या किया कि H T B T cotton जो अब आई है उसका यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, बिकॉज ये लीगल नहीं है तो ठीक है, तो इन्होंने इलीगल इसका लेके इसको ग्रो करना शुरू कर दिया और यहाँ पे ग्लाइफोसेट स्प्रे कर दी, एच टी बी टी कॉटन को कुछ हुआ नहीं और वीड वहाँ से एलिमिनेट होगी। गवर्नमेंट ये चाहती थी कि भाई ये वाला जो H T B T cotton है क्योंकि हमने अप्रूव नहीं किया आप इसको रोक दो, लेकिन रुके नहीं, पता नहीं चलता। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने अब क्या किया कि बैन यहाँ पे रिस्ट्रिक्ट कर दिया यूज़ ग्लाइफोसेट का। तो गवर्नमेंट ने दूसरा तरीका अपनाया, ग्लाइफोसेट को रिस्ट्रिक्ट कर देते हैं, फार्मर के पास ग्लाइफोसेट होगा नहीं तो यहाँ पे फिर उसको वो H T B T cotton को क्यों ग्रो करेगा, नॉर्मल बी टी कॉटन को ग्रो करे। तो ये एक चीज़ है। दूसरा ग्लाइफोसेट जो है ऐसा नहीं है कि पूरा बैन कर दिया, ये कुछ चीज़ों के अंदर जैसे रबर प्लांटेशन है, देन टी प्लांटेशन, जहाँ पे हाइट मिल जाती है और वीड के बीच में थोड़ा सा डिफरेंस रहता है, वहाँ पे आप इसको ग्रो कर सकते हैं ईजिली और यूज़ कर सकते हैं ईजिली। इसके अलावा कोई नॉन एग्रीकल्चर साइट है जहाँ से पानी जा रहा है तो वहाँ पे आपको लगता है कि वीड ग्रो होगी, पानी का फ्लो रोक रही है, वहाँ पे आप इसको स्प्रे कर सकते हो। तो यहाँ पे ये चीज़ें हैं। तो पहली स्टेटमेंट क्या है, herbicide use to kill weeds, herbicide है, बिल्कुल सही है। Then in India only GM crop जो ऑफिशियली ये है दोस्तों इंडियन एक्सप्रेस की, अगर आपको अभी रिसेंट का जो न्यूज़पेपर है उसके अंदर ये आर्टिकल है तो आप उसको देखोगे उन्होंने ये सीधी लाइन दी हुई है, ठीक है। बट यहाँ पे which can withstand spray of glyphosate, glyphosate की स्प्रे को विदस्टैंड नहीं करता, एच टी बी टी कॉटन करता है, तो ये अपनी स्टेटमेंट गलत होगी। थर्ड है this herbicide can not be applied on normal cotton as chemical does not, because वो नॉन सेलेक्टिव है, तो ये स्टेटमेंट ठीक है। तो one and three is the right answer, ठीक है दोस्तों। अब बात चलती है दोस्तों आगे, consider the following statements. Gene silencing is a method to reduce और suppress the expression of gene. Second है recently researcher at the International Crop Research Institute for Semi Arid Tropics, जिसको इक्रीसेट बोलते हैं, have used to have used the gene silencing technique to keep groundnuts free from aflatoxin contamination. Aflatoxins are family of toxins produced by certain bacteria that are found in agriculture crop. तो 1 एंड 2, 2, 1 3, 2 3। चलिए दोस्तों इसको आप अप्लाई कीजिए और यहाँ पे आंसर डिफिकल्ट हो सकता है कुछ बच्चों के लिए, बट यहाँ पे आंसर इज 1 एंड 2। यहाँ पे देखते हैं है क्या जीन साइलेंसिंग क्या होता है। मान लीजिए जीन क्या है दोस्तों, हमारा एक्सप्रेशन है, कुछ भी हमारी बॉडी कैसे है, प्रोटीन कौन सा जनरेट होगा, ये सारा जीन है। जीन के पास एक एक्सप्रेशन है, उसको एक्सप्रेस करता है और वो चीज़ बन जाती है। अगर मान लीजिए कोई हमारी बॉडी के अंदर कोई केमिकल है वो ज़्यादा रिलीज हो रहा है, जीन उसको रिलीज़ करा रहा है, तो हम जीन को अगर साइलेंट कर दें, ठीक है, तो वो केमिकल नहीं रिलीज़ होगा। ये, ये बहुत सी डिजीज़ का इलाज भी है इसी तरह। तो यहाँ पे जो ग्राउंड नट्स हैं उसको जो इम्पैक्ट करती है वो है एफ्लाटॉक्सिन। एफ्लाटॉक्सिन दोस्तों बेसिकली टॉक्सिन है जो फंजाई रिलीज करती है। इसके ऊपर यूपीएससी ने एक क्वेश्चन पूछ लिया है। अब यहाँ पे इक्रीसेट ने क्या किया, इसको टेक्निक यूज की जीन साइलेंसिंग की, ताकि ग्राउंड नट को हम जो एफ्लाटॉक्सिन कंटेमिनेशन से प्रिवेंट कर सके। अब एफ्लाटॉक्सिन, अब इसके मेथड क्या है, अब देखिए पहला मेथड ये है कि जो जीन है, ठीक है, जो रजिस्ट करती है एस्परजिलस ग्रोथ को प्लांट के अंदर, ठीक है, वो एक अल्फला प्लांट्स है, उससे इन्होंने वो जीन निकाला जो एस्परजिलस को प्रोहिबिट करेगा और इसको ग्राउंड नट के अंदर इंट्रोड्यूस कर दिया। सो it means कि अब अगर फंजाई अटैक करेगी तो ग्राउंड नट के अंदर एक ऐसा जीन है जो उसकी जो एफ्लाटॉक्सिन है उसकी ग्रोथ को रोकेगा, तो वो उसको रोक देता है, जो सिंपल मेथड है। दूसरा दोस्तों क्या है कि इन्होंने एस्परजिलस आरएनए सेगमेंट लिया, ठीक है, उसको ग्राउंड नट के प्लांट के अंदर इंट्रोड्यूस किया। तो अब इसने क्या किया, जब फंजाई अटैक की तो उस टाइम पे जो एस्परजिलस है, ठीक है, और उसका जो एफ्लाटॉक्सिन बनाता है उस जीन को इसने साइलेंस कर दिया, ठीक है दोस्तों। तो एफ्लाटॉक्सिन प्रोड्यूसिंग जीन को इसने साइलेंस कर दिया, मतलब अब ये एफ्लाटॉक्सिन नहीं प्रोड्यूस कर पाएगा, इस तरह उन्होंने प्रिवेंट किया, इससे बचाया। तो ये दोस्तों थी इसके बारे में information. Then fourth question, GM crop है, जीएम टेक्नोलॉजी कौन सी यूज है, यहाँ पे बीटी कॉटन है, क्राई वन ए बी है, then H T B T cotton है, बार, बारस्टार बार्नीज है, देन जीएम मस्टर्ड है, C P four E P S P S. तो चलिए दोस्तों ये क्वेश्चन हो सकता है यूपीएससी इस तरह से भी पूछ ले क्योंकि ये बेसिक है। अगर आपको नहीं पता तो आप क्या कर सकते हो, जीएम क्रॉप्स है करके यूट्यूब पे मेरी एक वीडियो है, उसको आप देख सकते हो, तो वहाँ पे मैंने पूरी डिटेल प्रोसीजर भी समझाया हुआ है। तो यहाँ पे दोस्तों one only is the right answer. तो देखते हैं एच टी बी टी कॉटन दोस्तों, ये इसका ये वाला है जीएम मस्टर्ड का बास्टार बार्नीस। चलिए बीटी कॉटन आपको पता है कि जो बेसिलस थुरिंजिएंसिस एक बैक्टीरिया है दोस्तों, यहाँ से जो cry one A B and cry two B C ये दो जीन लिए गए, तो जो क्या करते हैं कि टॉक्सिन रिलीज करते हैं, जो बॉल वॉर्म है उस जब वो अटैक करता है इस प्लांट के ऊपर, ये टॉक्सिन रिलीज करके उस, उसका इम्पैक्ट खत्म करते हैं। तो उसकी एक तो ये है, इसका पूरा प्रोसीजर जो है उस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएगा। दूसरा दोस्तों यहाँ पे herbicide tolerant H T B T cotton जिसकी बात हमने अभी की, इसके अंदर भी एक जीन डाला गया है C P four E P S P S. ये है दोस्तों जो अगर हम बात करें एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियस, ठीक है, इस बैक्टीरिया से लिया गया है। <coughs> इसका काम क्या है, अभी हमने ग्लाइफोसेट समझा है ना, एक क्वेश्चन समझा। ग्लाइफोसेट क्या करता है बेसिकली, ग्लाइफोसेट जो है हर्बिसाइड है, ये E P S P S एक एंजाइम है प्लांट के अंदर जो प्लांट जनरेट करता है, जिससे प्लांट की ग्रोथ होती है, उसके ऊपर अटैक करता है और उसको खत्म कर देता है। सो एच डी बी टी कॉटन के अंदर ऐसा खास क्या है? एच डी बी टी कॉटन के अंदर हमने C P four E P S P S enzyme डाल दिया, जीन डाल दिया। अब ये जीन क्या करता है कि ग्लाइफोसेट को इस एंजाइम के साथ कनेक्ट होने के लिए रोकता है, तो इट मीन्स ग्लाइफोसेट यहाँ पे प्लांट के ऊपर इंपैक्ट नहीं कर पाएगा। देन जीएम मस्टर्ड है, बास्टार बार्नेज सिस्टम है दोस्तों, इसका क्या है इसको थोड़ा सा देख लेते हैं, हालांकि आई गेस उस वीडियो के अंदर भी आपको मिलेगा, लेकिन यहाँ पे भी देख लेते हैं। जीएम मस्टर्ड की एक दोस्तों इशू क्या है कि सेम फ्लावर के अंदर मेल एंड फीमेल है, तो अगर हमने हाइब्रिड बनाना है तो दिक्कत आएगी। तो अब हमें हमारे पास सेम फ्लावर के अंदर मेल एंड फीमेल है, तो हमने क्या किया, पहले बार्नीस जीन इसके अंदर इंसर्ट किया। बार्नीस जीन क्या करता है, मेल जो कंपोनेंट है उसको स्टराइल कर देता है। सो मेन अब यहाँ पे जो हमारे पास रिजल्ट आया इसके अंदर मेल जो है ये काम नहीं कर पाएगा, फीमेल जो है वो एक्टिव है। लेकिन यहाँ पे अभी हमारे पास कोई रिजल्ट नहीं आएगा बिकॉज यहाँ पे फर्टिलाइजेशन हो पाएगी, मेल जो है वो इनएक्टिव है। तो हमने एक और जीन लिया जिसको बोलते हैं बास्टार जीन। ठीक है दोस्तों, ये क्या करता है, ये बार्नीस जीन का जो एक्शन है, पहले तो हमने इसको स्टेरलाइज कर दिया, अब हमारे पास सिर्फ फीमेल बची, तो हमने बार्नीस जीन को इसके अंदर डाला मेल के थ्रू, मेल इंसर्ट किया नया। उससे क्या हुआ कि जो उसके अंदर बास्टार जीन है, इट मीन्स कि जब बार्नीस जीन का जो इंपैक्ट है इस मेल के ऊपर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि इसके अंदर बास्टार जीन है, वो बार्नीस जीन का जो एक्सप्रेशन है और उसको प्रोहिबिट करता है। तो अब हमारे पास ये हाइब्रिड बन जाएगा। तो ये दोस्तों इसकी सारी कहानी है शॉर्ट में। Recently CAR T cell therapy seen in news for its role in, किसके अंदर रोल है? HIV treatment, cancer treatment, COVID nineteen diagnosis, Alzheimer disease treatment. अगर आप देखोगे तो यहाँ पे एक चीज़ है रिसेंटली न्यूज़ में है, किस रोल के लिए न्यूज़ में है, ये क्वेश्चन इस तरह से है, है ना। हो सकता है फ्यूचर के अंदर इसका और भी कई चीज़ों में रोल आ जाए, बट यहाँ पे अगर इसका जो स्पेसिफिक रोल समझे कि जिसकी वजह से ये न्यूज़ में है वो कौन सी ट्रीटमेंट है, तो यहाँ पे दोस्तों इसका आता है कैंसर ट्रीटमेंट। तो यहाँ पे अगर आप देखोगे कार टी सेल क्या है, बेसिकली हमारे जो टी सेल है इम्यून सिस्टम है ना, उसके लिए काम करते हैं। तो अगर हम देखें तो हमें इतना पता है कि जो हमारा इम्यून सिस्टम है वो क्या करता है कि सपोज करो बाहर से कोई चीज़ आई बॉडी के अंदर, वो है एंटीजन, है ना दोस्तों। हमारी बॉडी क्या करती है, उस एंटीजन के रिस्पॉन्स में एंटीबॉडीज जनरेट करती है और उसको न्यूट्रलाइज कर देती है। तो यहाँ पे कार टी सेल थेरेपी के अंदर क्या है, अगर मान लीजिए कोई पेशेंट है जिसको कैंसर है, तो हमने उसकी बॉडी में से टी सेल निकाले, ब्लड निकाला, उसमें से टी सेल निकाले, टी सेल के ऊपर एक जीन इंसर्ट किया जिसका नाम है सी ए आर, पूरा नाम जानने की जरूरत नहीं है, वहां पे आपको मिल जाएगा, ठीक है। अगर पूरा नाम है तो काइमेरिक एंटीजन रिसेप्टर ये आप यूज कर सकते हो, बट यहाँ पे यूपीएससी के लिए सी ए आर बस, that is more than sufficient. अब ये जीन जब एंटर हुआ तो ये टोटल बन गया कार टी सेल।
अब यहाँ पे क्या होगा, अब इसको दोबारा पेशेंट के ब्लड पेशेंट के अंदर हमने इंसर्ट कर दिया। जो कैंसर सेल है उसका जो एंटीजन है वो ये जल वाले जो रिसेप्टर हैं इनके साथ क्विकली अटैच होता जाएगा होता जाएगा और ये जो टी सेल हैं, जो कार टी सेल हैं, ये कैंसर सेल को ख़त्म कर देंगे। तो ये देखो एक अच्छा तरीका है दोस्तों ये भी इस काम करने का। सो, दोस्तों इसके अलावा दोस्तों प्रीलिम टेस्ट सीरीज़ हमारी यूपीएससी 2023 के लिए आप यहाँ पे डिस्काउंट पा सकते हो इस कोड को यूज़ करके। नाइन फुल लेंथ टेस्ट हैं, बेसिक टेस्ट भी हैं, थर्टी टेस्ट यहाँ पे मिलेंगे। तो पहले फंडामेंटल टेस्ट हैं, देन धीरे धीरे बढ़ते गए एडवांस टेस्ट हैं, फुल लेंथ टेस्ट हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, बिकॉज हमने देखा लास्ट बार जब हमने यूट्यूब पे वीडियो बनाई थी तो बहुत से क्वेश्चन उससे रिलेटेड, कंसेप्ट से रिलेटेड काफ़ी क्वेश्चन वहाँ पे रिपीट होते हुए हमें यूपीएससी के अंदर दिखे। तो यहाँ पे कंसेप्चुअल एंड फैक्चुअल क्वेश्चन दोनों के ऊपर फोकस रहेगा। सो आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और क्वेश्चन का टाइप किस तरह से बन सकते हैं आपको थोड़ा बहुत समझ आया होगा। मिलते हैं next time, thank you very much.